उसकी तलाश करो जो दुश्वन के सामने दीवार भी बने और दुश्वन के दिल में गोली भी उतारे साउथ की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर मुवी जिसने एक नया इतिहास रच दिया है तो अगर आप इस मुवी को हिंदी डप में अपने मूबाइल में देखना चाहते हो तो आज मैं आपको इस विडियो में बताने वाला हो कि ये मुवी आपको अपने मूबाइल में कब और कहां पर देखने को मिलेगी इसके अलावा आज की दिन साउथ की एक नए मूवी हिंदी डड़ में यूटूब पर रिलीज हो चुकी है जिसको आप अभी अपने मूबाइल में देख सकते हो तो ये मूवी कौन सी है और आपको किस चैनल पर देखने को मिलेगी सारी जानकारी आपको इस वीड़ो में देने वाला हो तो अगर आप भी साउथ की नए नए मूवी हिंदी डड़ में देखना पसंद करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके आखरे तक जरूर देखना तो दोस्तों जैम्स एक एक अक्शन थिल्लर मूवी है जिसने रिलीस के बाद एक नया इतिहास रच दिया है और ये पुनीत राजकुमार के कैरियर की अब तक की सबसे ज़ादा कमाई करने वाली मूवी बन गई है इसी के साथ साथ ये कनारा इंडेश्टरी की भी सबसे ज़ादा कमाई करने वाली मूवी बन चुकी है जी हाँ दोस्तों खबरों की माने तो इस मूवी का बजट था 50 करोड के आसपास जब कि इस मूवी ने बॉक्स ओफिस कलेक्शन कर लिया है 1.500 करोड के आसपास और खबरों की माने तो जैंस मूवी 200 करोड का बॉक्स ओफिस कलेक्शन करने में भी कामियाब हो सकती है वहीं इस मूवी को IMDb के तरफ से 9.8 की शांदार रेटिंग मिली है जिससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि यह कितनी जबरदस्त मूवी है और अगर बात करें इस मूवी की OTT रिलीज की तो उससे पहले आप हमें कमेंट करके जरूर बताना कि आप में से कौन कौन इस मूवी को अपने मूबाइल में देखने के लिए एकसाइटेड है और आप में से कौन कौन इस मूवी के हिंदी डम में OTT में रिलीज होने का वेट कर रहा था आप हमें नीचे कमेंट करके बता सकते हैं और अगर बात करें इस मूवी की OTT रिलीज की तो मैं आपको बता दू कि खबरों की माने तो इस मूवी की ओफिशल OTT रिलीज कन्फर्म हो चुकी है और इस मूवी के OTT रैट्स को खरीद लिया है सोनी लिव ने जिहां दोस्तों ये मूवी आपको सोनी लिव पर देखने को मिलेगी और खबरों की माने तो इस मूवी को 15 अपरेल को सोनी लिव पर रिलीज किया जा सकता है और अगर बात करें दूसरी साथ मूवी की जो के आज कितिन हिंदी डड़ में यूटूग पर रिलीज हो चुकी है तो इस मूवी का नाम है लंदन राउडी और इस मूवी को अभी आप हिंदी ड़ड में आरकेडी स्टूडियो यूटूग चैनल पर देख सकते हो और इस मूवी का लिंक आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी मिल जाएगा